Friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर इलेवन विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा एट्थ क्लास के बच्चों के लिए छः तारीख की है, ठीक है, जिसमें आज हम धातु और अधातुओं के भौतिक गुण में आगे पढ़ने वाले हैं। आज हम धातुओं के अन्य भौतिक गुणों के बारे में जानेंगे। धात्विक गुण क्या होता है, ध्वनिक गुण क्या होता है बेटा? धातुओं से बनी वस्तुओं को जब कठोर सतह से टकराया जाता है तो एक रिंगिंग, ठीक है, रिंगिंग ध्वनि उत्पन्न होती है, इसलिए धातुओं को ध्वनिक कहते हैं। जैसे बेटा आप कोई सिक्का है उसको नीचे गिरते तो आपको एक रिंगिंग मतलब कि एक साउंड सुनाई देती है, सिर्फ ऐसी नहीं है ठक देसी सुनाई दी, उसको वो थोड़ी देर तक क्या होता है, धुन निकलती है उसमें से, ठीक है। तो एक चम्मच से स्टील के गिलास व लकड़ी के दरवाजे पर चोट करे, दोनों की ध्वनियों को सुने और अंतर करें। तो देखो बेटा, एक चम्मच को आप लकड़ी पर लगा बजाओगे और एक को स्टील पर बजाओगे तो आपको ध्वनि पता ही चल पता चल जाएगी दोनों में डिफरेंस। तो जो लकड़ी में की बेटा वो तो एक बार ही होके रह जाएगी, लेकिन जो आपने स्टील के अंदर की होगी तो उससे क्या होगी, एक ध्वनि उत्पन्न होगी जो हमें काफ़ी देर तक सुनाई देगी, ठीक है। तो वो होती है ध्वनिक, ओके। तो ये भी गुण धातुओं में पाया जाता है। जैसे बेटा घंटियाँ बनती हैं तो घंटियाँ इसीलिए धातुओं की बनती हैं, ठीक है, लकड़ी की नहीं बनती। अब विद्युत के सुचालक या कुचालक, तो इन गुणों को एक विधि गतिविधि द्वारा समझते हैं। बैटरी, बल्ब और तार को दिए गए चित्र के अनुसार जोड़कर परिपथ बनाइए, ठीक है। परिपथ बेटा आप बनाना सेवन्थ में सीख चुके हो। तो हम क्या करते हैं बेटा, एक हमें क्या दिया गया है यहाँ पर, बल्ब दिया गया है, बैटरी दी गई है और तार दिया गया है। तो बेटा देखो ये तार दिया हुआ है, ये बल्ब दिया हुआ है और ये ये बल्ब दिया हुआ है, ये बैटरी दी हुई है, ठीक है। अब हमने इनको जोड़ दिया, तो जोड़ने पर यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हमने देखो बीच में क्या जोड़ा है, कुछ और जोड़ दिया, ठीक है। मान लो प्लास्टिक है ये, इसको हमने जोड़ दिया तो यहाँ पर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमने एक बैटरी को एक लोहे की उससे ही जोड़ दिया, चाबी से, ठीक है, तार के द्वारा, और बल्ब ग्लो कर गया, ठीक है। तो इससे क्या समझे बेटा, ए व बी सिरों को जोड़कर जांचें कि बल्ब जला या नहीं। अब बारी से बारी बारी से तालिका में दिए गए प्रत्येक पदार्थ को ए बी के बीच जोड़ें और देखें कि परिपथ में लगा बल्ब जला या नहीं, और तालिका में लिखें। तो बेटा आपको यहाँ पर ये तालिका दी गई है, इसमें आपको देखकर बताना है कि कौन सा जलता है और कौन से से बल्ब नहीं जलता। ये एक परीक्षण है, करोगे तो आपको समझ आएगा खुद से, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बेटा पदार्थ क्या है, लोहा, लोहा दिया है। तो अगर आप यहाँ पर लोहे को जोड़ोगे, जैसे ये जोड़ा हुआ है तो बल्ब क्या करता है, ग्लो करता है। तो क्या कहोगे, बल्ब दीप्त हुआ, तो लिखोगे बल्ब दीप्त हुआ, ठीक है। कोयले को जोड़ते हो बेटा तो नहीं हुआ, ठीक है, नहीं हुआ, इसको जोड़ने पे नहीं होता बेटा। फिर एल्यूमिनियम की तार को जोड़ते हो तो फिर से होता है, तो आप लिखोगे बल्ब दीप्त हुआ, ठीक है। फिर तांबे के तार में भी बल्ब दीप्त हुआ। तो क्या समझ में आया बेटा, जितनी भी धातुएं थी उन सबसे क्या हुआ, बल्ब दीप्त हुआ, यानी कि ग्लो हुआ। लेकिन कोयला एक अधातु है जिसको हम तोड़ते हैं तो वो टुकड़े टुकड़े हो जाती है, ठीक है, चूरा चूरा हो जाती है, तो वो एक अधातु हो गई और उससे बल्ब भी नहीं जला। तो इससे हमें क्या पता चला, धातुएं क्या होती है, विद्युत की सुचालक होती हैं, और जो नहीं जलती अधातुएं क्या हो जाएंगी, विद्युत की कुचालक हो जाएंगी। तो देखो बेटा, जिन पदार्थों में विद्युत का प्रवाह होता है यह विद्युत की सुचालक कहलाती हैं और इसके विपरीत जिन पदार्थों में विद्युत का प्रवाह नहीं होता वह विद्युत की कुचालक कहलाती हैं। सामान्यतः धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं। तो ज़्यादातर बेटा धातुएं क्या होती हैं, विद्युत की सुचालक होती हैं और अधातुएं विद्युत की कुचालक होती है। परंतु ग्रेफाइट एक ऐसी अधातु है जो विद्युत की सुचालक है, ठीक है। ग्रेफाइट बेटा क्या है, एक ऐसी अधातु है जो क्या है, विद्युत की सुचालक है। अब बेटा ऊष्मा चालकता को देखते हैं, ऊष्मा चालकता क्या होती है। तो पिंकी की मम्मी कढ़ाई से कढ़ाई में हलवा बना रही थी, तभी दरवाजे की घंटी बजी, ठीक है। तो पिंकी की मम्मी बेटा क्या कर रही थी, कढ़ाई में हलवा बना रही थी, दरवाजे की घंटी बजी, वे चम्मच को कढ़ाई में ही छोड़कर दरवाज़ा खोलने चली गई। वापस लौटकर उन्होंने जैसे ही चम्मच पकड़ी तो उनकी चीख निकल गई। क्यों निकल गई बेटा? देखो चम्मच क्या एक धातु की बनी हुई है, जब उसमें उन्होंने कढ़ाई में उसको छोड़ दिया तो यहाँ से क्या हुआ, जो गर्मी थी, उष्मा थी, वो यहाँ से स्थानांतरित हो गई, ठीक है। कहाँ तक पहुँच गई, इसके इस वाले सिरे तक पहुँच गई। तो आप घर में भी देखते होंगे वो गर्म हो जाता है, ठीक है। आपने भी कभी ऐसे इस्तेमाल किया होगा। तो धातुओं के एक सिरे को गर्म करने पर उष्मा गर्म सिरे से ठंडे की ओर स्थानांतरित होती है, इसीलिए धातु उष्मा की क्या हो जाती है, सुचालक। और अधातुओं में उष्मा चालन नहीं होता, वह उष्मा की कुचालक होती है। तो बेटा देखो, जितने भी आपके बर्तन इस्तेमाल होते हैं आप देखते होंगे जहाँ से आप उसको पकड़ते हो, हैंडल जो होता है वो लकड़ी का या प्लास्टिक का इस तरीके का बना होता है, जो क्या करती है, अपने अंदर से उष्मा को चालक चालन नहीं करती, करती तो हैं पर इतना नहीं करती जितनी धातुएं करती हैं, उनकी अपेक्षा बहुत कम करती हैं, तो इसलिए हम उनको कुचालक बोलते हैं, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। तवा लोहे का बना होता है जबकि उसके हैंडल पर लकड़ी लगी होती है, ऐसा क्यों? तो जो तवा है बेटा वो लोहे का बना होता है, लेकिन उसके हैंडल जो है वो लकड़ी के होते हैं, तो ऐसा क्यों होता है बेटा? तो देखो, तवा लोहे का बना होता है क्योंकि लोहा उष्मा का सुचालक होता है, जिसके कारण जब हम तवे के ऊपर चपाती बनाते हैं तो वो गर्म हो जाती है, परंतु उसका हैंडल लकड़ी का बना होता है, ठीक है, क्योंकि लकड़ी उष्मा की कुचालक होती है, जिससे मैं अपने, देखो बेटा जो क्या यहाँ पे क्या लिखोगे, जो अपने में से, ठीक है, जो अपने में से, ठीक है, जो अपने में से उष्मा, ये काट दोगे, जो अपने में से उष्मा को प्रवाहित नहीं होने देती, ताकि जब हम तवे पर पकड़े तो हमारा हाथ ना जल सके। तो इसलिए हम उसका प्रयोग करते हैं क्योंकि वो अपने अंदर से क्या करती है, उष्मा को संचालित नहीं होने देती। तो जब हम उसको यूज करेंगे गर्म करने पर भी तो हमारा हाथ नहीं चलेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पिंकी की मम्मी चम्मच को पकड़ते ही क्यों चीखी? धातुओं के कोई तीन उपयोग लिखो। तो बेटा हमने अभी किया, क्यों चीखी? तो पिंकी की मम्मी चम्मच पकड़ते ही इसलिए चीखी क्योंकि चम्मच उष्मा की चालक होने के कारण गर्म हो चुकी थी।
धातु के गर्म सिरे से उष्मा धातु के दूसरे सिरे यानी कि ठंडे सिरे तक पहुंच चुकी थी, इसलिए जैसे ही पिंकी की मम्मी ने चम्मच को पकड़ा तो उसका हाथ जल गया। अब धातुओं का प्रयोग बेटा हम विद्युत तार बनाने के लिए करते हैं, बर्तन बनाने के लिए करते हैं, आभूषण आदि बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। तो तीन उपयोग मैंने आपको बता दिए, ये लिख दोगे आप, और भी कुछ लिख सकते हो। फिर थर्ड क्वेश्चन है बेटा, विद्युत और उष्मा के सुचालक किन्हें कहते हैं, परिभाषित कीजिए। तो बेटा देखो किसको कहते हैं विद्युत के चालक और सुचालक? वे धातु जो अपने में से विद्युत का प्रवाह होने देती हैं वो विद्युत की सुचालक कहलाती हैं, और वे धातुएं जिनका एक सिरा गर्म करने पर उष्मा, यहाँ पे इस तरीके का उष्मा आएगा, ठीक है, उष्मा उष्मा दूसरे सिरे यानी कि ठंडे सिरे तक स्थानांतरित हो जाती है। मतलब कि एक सिरे, यहाँ पर देखो, वे धातुएं जिनका एक सिरा गर्म करने पर उष्मा दूसरे सिरे यानी कि ठंडे सिरे तक स्थानांतरित हो जाती है वह उष्मा के चालक कहलाते हैं। ओके, तो इसमें ये लिख दोगे। अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है बेटा, नीचे दी गई सारणी में पदार्थों के नाम लिखें, उनके गुणों के आधार पर सही या गलत का निशान लगाएं और बताएं कि वह पदार्थ धातु है या अधातु है, ठीक है। तो आपको ये बताना, अब यहाँ पे देखो बेटा लोहा है, लोहा क्या है, चमकदार है तो है, आघातवर्धनीय है, हम इसको चादर में बदल सकते हैं, तन्य है, तार भी बनाते हैं हम, ध्वनिक भी है बेटा, घंटियाँ बनती है, उष्मा का चालक भी है, विद्युत का सुचालक भी है, और धातु है या अधातु है, तो बेटा वो धातु हुई, ठीक है। तो क्या हुई ये, धातु हुई, क्योंकि सारे गुण हैं इसमें। फिर तांबा चमकदार होता है, आघातवर्धनीय भी होता है, तन्य भी होता है, ध्वनिक भी होता है, चालक भी होता है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये भी धातु हो जाएगी, ठीक है। फिर कोयला, कोयला क्या है बेटा, चमकदार है नहीं, आघातवर्धनीय नहीं, तन्य नहीं, ध्वनिक नहीं, उष्मा का चालक सुचालक भी नहीं, तो इसलिए ये क्या हो गई, अधातु, ठीक है। अब बेटा कार्बन छड़ देखो, तो कार्बन की जो छड़ होती है बेटा वो क्या होती है, चमकदार होती है नहीं, आघातवर्धनीय नहीं, तन्य नहीं, ध्वनिक नहीं, लेकिन उष्मा की चालक हो जाती है बेटा वो, ठीक है। तो उष्मा मतलब कि विद्युत की सुचालक हो जाती है जब हम विद्युत का प्रवाह करते हैं उसमें से, तो ये तो आप लिख दोगे, लेकिन फिर भी ये क्या होगी, अधातु ही होगी, ठीक है। फिर एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम चमकदार होती है, यस, आघातवर्धनीय भी होती है, तन्य भी होती है, ध्वनिक भी होती है, उष्मा की चालक सुचालक भी होती है, तो ये क्या हो गई, धातु। ओके, तो पहली दो धातु हैं, लास्ट की धातु है, बीच की दो अधातु हैं। तो ये आपकी आज की वर्कशीट थी बेटा, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.